Hello my dear friends, welcome to Never Give Up में डियर स्टूडेंट्स, वेलकम है आपका। और अभी की इस वीडियो में हम उत्तराखंड में और उत्तर प्रदेश में जो बोर्ड एग्ज़ाम में Letter Writing आता है english subject में, उस पर डिस्कस करने वाले हैं। And how can you get good marks in letter writing में, Letter Writing में कैसे आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। और एक लेटर भी आपके लिए लिखा हुआ है, कैसे आपको लेटर लिखना है आपके आंसर सीट में, तो उस पूरे में डिस्कस करते हैं। तो Letter Writing का टॉपिक है, बोर्ड एग्जाम english subject का है, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में आता है। Specially for class tenth eight marks का आता है और अच्छे नंबर आप यहाँ पे गेन कर सकते हैं। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली ये वीडियो है और देखने के लिए कोई भी बोर्ड का स्टूडेंट देख सकता है, चाहे वो किसी भी बोर्ड एग्ज़ाम को दे रहा हो, C B S E, I C S E, Uttarakhand board, U P board, other states board. और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगती है आपको तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। लाइक वही करता है जिसका दिल बड़ा होता है, तो स्टूडेंट्स का दिल बहुत बड़ा होता है। So you have to like this video and then if you are new to the channel please subscribe the channel, hit the bell icon if you want to get notification of the video. First of all, सबसे पहले अगर आपको वीडियो का नोटिफिकेशन चाहिए तो आप बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। And if you have any query, you want more videos on your, uh, syllabus, then you can comment in comment box. अगर आपको और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you. तो students, we are today we are talking about formal letter. आज हम बात कर रहे हैं Formal Letter की। आपके एग्जाम में दो तरह के लेटर आते हैं, Formal Letter और इनफॉर्मल लेटर। तो इनफॉर्मल लेटर पे भी मैं आपको ऑलरेडी एक वीडियो दे चुका हूँ, उसको आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। और आज हम बात करेंगे Formal Letter। तो दोनों प्रकार का क्वेश्चन आपके पास आता है, एक आता है Formal Letter का, एक इनफॉर्मल लेटर का। आप किसी एक को अटैम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर उत्तराखंड बोर्ड की मैं बात करूं, स्पेशली उत्तराखंड बोर्ड के हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए है, तो एट मार्क्स का आपके लिए ये क्वेश्चन आता है और बहुत कम बच्चे इस क्वेश्चन को कर पाते हैं, इसलिए वीडियो मैं बना रहा हूँ ताकि हमारे उत्तराखंड के दूर दराज के ग्रामीण के बच्चे हैं उनको ये पता लग सके कैसे अच्छा लेटर लिखा जाता है, कैसे आप क्वेश्चन से भी कुछ चीज़ें लेटर में लिख सकते हैं और कैसे आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। देखो, Letter Writing में आपको अलग-अलग टॉपिक पे अलग-अलग नंबर मिलते हैं। अगर आपने रिसीवर सेंडर का एड्रेस लिख दिया, डेट लिख दिया, रिसीवर का एड्रेस लिख दिया, ठीक है, डियर सर सैल्यूटेशन तक लिख दिया, सब्जेक्ट भी लिख दिया, तो यहाँ तक भी आपको दो नंबर मिल जाते हैं आठ में से फ्री फ्री। और ये आप सब कुछ जो है क्वेश्चन से ही देख सकते हैं, आप क्वेश्चन से ही आप ये सब चीज़ें लिख सकते हैं और दो नंबर फ्री में गेन कर सकते हैं। और अगर आपको लेटर की बॉडी लिखनी आती है तो आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं, ठीक है।
तो <clears throat> आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन इस <coughs> सॉरी इस प्रकार से आता है। क्वेश्चन लिख रखा है, you are Shivani oblique Naman of Ghansali Tehri Garhwal, write a letter to the superintendent of police of your district. अपने डिस्ट्रिक्ट के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को, एसपी को लेटर लिखना है, complaining about frequent cases of theft and chain snatching. And you have to complain about the frequent cases. Frequent मतलब होता है अक्सर होने वाले जो केसेस हैं, किसके, चोरी के, थेफ्ट मतलब चोरी के, और चैन स्नैचिंग मतलब आपको पता ही है गले से चैन खींच लेना। इस तरह की घटनाओं के बारे में आपको पुलिस सुपरिटेंडेंट को बताना है और कंप्लेंट करनी है। तो आपको लेटर लिखना है, तो ये Formal Letter हो जाता है। सबसे पहले आप Formal Letter में क्या लिखेंगे, जो आपके लेटर में एड्रेस दे रखा है, एड्रेस दे रखा है ना कि आप घनसाली टिहरी गढ़वाल के हैं, तो देखो इसको आप कहाँ से लिखेंगे, क्वेश्चन से ही मिल जाएगा, घनसाली टिहरी गढ़वाल उत्तराखंड। तो Formal Letter में सबसे पहले क्या आता है, एड्रेस आता है सेंडर का, ठीक है, सेंडर्स एड्रेस, ठीक। तो सबसे पहले सेंडर का एड्रेस क्वेश्चन से ही लिखना है, तो ये भी आप फ्री में मिल रहा है। Then you have to write down the date, जिस दिन आपका एग्जाम हो रहा है उस दिन की डेट आप यहाँ पे लिख दीजिए, मार्च 24 2022, इसलिए 2020 22 मैं इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि आपका एग्ज़ाम उसी दौरान होगा। और ये भी आपने उस दिन लिख दिया, ठीक है। उसके बाद एक लाइन छोड़ के आपने ये लिखना है, एक लाइन छोड़ के फिर आपने क्या लिखना है, superintendent of police receivers address जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे टू भी लिख सकते हैं ऊपर, लेकिन लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर लिखना ही है तो जो इधर वाला, इधर का जो कॉलम होता है उसमें आप लिख सकते हैं the superintendent of police Tehri Garhwal, इतना ही लिखने की ज़रूरत है, ज़्यादा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। एंड then comes salutation. तब सैल्यूटेशन का पॉइंट आता है। यहाँ पे आप डियर सर भी लिख सकते हैं, ऑब्लिक का मतलब ये है कि केवल सर भी लिख सकते हैं, मैडम भी लिख सकते हैं, सर ऑब्लिक मैडम करके भी लिख सकते हैं अगर कोई मैडम है तो। उसके बाद देखो ये सब कुछ करने के लिए आपको बहुत कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है, सब फ्री में मिल रहा है आपको और नंबर आपको इसके मिलते हैं यहाँ पे, ठीक है, point step by step number मिलते हैं। देन उसके बाद आपको सैल्यूटेशन के बाद क्या लिखना है, एक लाइन छोड़ के आपका सब्जेक्ट, ठीक है। सब्जेक्ट में लिखेंगे complain about frequent cases of theft and chain snatching. तो ये भी क्या है, ये भी आपके लेटर में, क्वेश्चन में ही लिखा हुआ है। देखो complaining about frequent cases of theft and chain snatching. तो देखो सब्जेक्ट तक का आपका जो मैटर है सब कुछ क्वेश्चन में है और you can get definitely some marks from here. और अगर आप सब्जेक्ट तक लिख देते हैं, ठीक है ना, बॉडी ऑफ द लेटर अगर आप नहीं भी लिख पा रहे हैं ढंग से, तो सब्जेक्ट तक भी आपने अच्छे से लिख दिया तो एग्जामिनर समझ जाता है कि आपको Letter Writing का फॉर्मेट आता है, आपको पता है कि कैसे लेटर लिखा जाता है। और यहाँ पे आपको आठ में से एटलीस्ट एक से दो नंबर एग्जामिनर दे देता है कि आपने इतना प्रयास तो किया है, ठीक है। और अगर आपको पूरा लेटर लिखना आता है, इंग्लिश थोड़ा बहुत समझ में आती है, लिखना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो you can write like this, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। देखो ये मैंने आपके लिए लेटर लिख रखा है। Then comes the body of the letter. <coughs> तब हम बॉडी ऑफ द लेटर पे आते हैं और सब्जेक्ट के बाद एक लाइन छोड़ के यहाँ से थोड़ा आगे से यहाँ से हमने बॉडी ऑफ द लेटर शुरू करना है। तो आप लिखते हैं विद ड्यू रिस्पेक्ट, मतलब उचित सम्मान के साथ आपको रिस्पेक्ट देते हुए, I want to inform you through this letter, मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूँ थ्रू दिस लेटर मतलब इस पत्र के माध्यम से, that theft and chain snatching cases are increasing in our locality day by day, कि जो चोरी है, थेफ्ट मतलब चोरी, और चैन स्नैचिंग के जो केसेस है, घटनाएँ हैं, ये क्या हो रही हैं, दे आर इंक्रीजिंग, बढ़ रही है। इंक्रीज मतलब होता है बढ़ना, और आर इंक्रीजिंग मतलब बढ़ रहे हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। इन आवर लोकेलिटी, हमारे स्थानीय क्षेत्र में, डे बाय डे का मतलब होता है दिन प्रति दिन। देन फुल स्टॉप आपने लगा दिया। फिर जब आप नेक्स्ट सेंटेंस शुरू करते हैं तो देखो बच्चों ये याद रखना कि कैपिटल लेटर से शुरू होता है, बहुत सारे बच्चे ऐसी मिस्टेक करते हैं, ठीक है। अवर एरिया हैज़ बिकम, अब आपने लिख दिया कि our area has become the, अब हमारा आपका यहाँ पे पेज समाप्त होता है तो आप पेज समाप्त होता है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप नीचे लिखेंगे प्लीज़ टर्न ओवर, ठीक। वैसे आपको लेटर, अ, जब लिखना होता है बोर्ड एग्जाम की कॉपी में तो आपको क्वेश्चन लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो क्वेश्चन इसलिए लिखा आपको पता लगे, आपको यहीं से सीधे लिख देना है आंसर। बीच में आपने यहाँ पे लिख दिया सीधे कॉपी के बीच में कि आंसर, सीधे आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं answer of question number 4 5 जो भी है, ठीक है। और आप सबसे ऊपर ये ज़रूर लिख दिए कि ये राइटिंग सेक्शन है, राइटिंग सेक्शन। इससे एग्जामिनर को काफ़ी सहूलियत होती है कि भाई आपने बहुत अच्छे से लिखा हुआ है कि आपने लिख दिया। देखो उसमें रीडिंग सेक्शन होता है, राइटिंग सेक्शन होता है और टेक्स्ट बुक से क्वेश्चन होते हैं, तो आप लिख दीजिए सबसे ऊपर कि writing section, reading section, then answer of question number so and so, और सीधे Letter Writing आप शुरू कर दीजिए यहाँ से। आपको क्वेश्चन लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपने सीधे Letter Writing शुरू कर देनी है यहाँ से, ठीक। अब जैसे आपका यहाँ पे सपोज हो जाता है, वैसे आपको कोशिश करनी है कि पेज में आपका पेज जो लेटर है कंप्लीट हो जाए। अगर नहीं हो पाता है कोई क्वेश्चन तो प्लीज़ टर्न ओवर आप लिखिए और दूसरे पेज में शुरू कर दीजिए। <clears throat> तो फिर आप आगे लिखेंगे, जैसे यहाँ पे अभी आया था कि our area has become the centre of such activities, इस तरह की गतिविधियों का हमारा एरिया क्या बन गया, केंद्र बन गया है, सेंटर बन गया है। अ फ्यू डेज अगो, कुछ ही दिन पहले, अ चैन वाज स्नैच्ड, एक चैन स्नैच की गई, छीनी गई, झपटी गई, from the neck of a woman, एक वुमेन के नेक से, नेक मतलब गर्दन से, in daylight, daylight, in daylight मतलब ये बहुत अच्छा फ्रेज है, दिन दहाड़े आप बोलते हैं ना, दिन दहाड़े के लिए क्या बोलते हैं, इन डे लाइट, दिन दहाड़े जो है एक महिला के गले से चैन को छीना गया। We have complained to local police, हमने लोकल पुलिस को कंप्लेंट किया इसके बारे में, अ, लोकल पुलिस स्टेशन, ठीक है, इसके बारे में हमने लोकल पुलिस स्टेशन को कंप्लेंट किया।
But they have not taken any concrete steps, लेकिन उनके द्वारा नहीं लिया गया कोई ठोस कदम, कंक्रीट स्टेप्स और एक्शन और कोई कार्यवाही इन दिस रिगार्ड, इस संबंध में कोई कार्यवाही या कोई स्टेप नहीं लिया गया। फुल स्टॉप, आपका सेंटेंस कंप्लीट हो गया, बात पूरी हो गई। फिर आप लिखेंगे local police has even not registered an F I R in this matter, और लोकल पुलिस ने तो यहाँ तक इवन, इवन नॉट मतलब यहाँ तक कि नहीं किया, रजिस्टर, रजिस्टर मतलब दर्ज, एन एफ आई आर एक F I R in this matter मतलब इस मामले में। <clears throat> फिर आगे चलते हैं। The local police has yet not been able, और जो लोकल पुलिस है has yet not been able to open the theft in a house also happened a few days ago. एक घर में, ठीक है, जो लोकल पुलिस है has yet not been able, अभी भी योग्य नहीं हो सकी है किस चीज़ के, टू ओपन द थेफ्ट, चोरी को खोलने में सक्सेसफुल नहीं हो सकी है, इन अ हाउस जो एक घर में हुई थी, आल्सो हैपेंड जो घटित हुई थी अ फ्यू डेज अगो, कुछ दिन पहले जो एक घर में भी घटित हुई थी, उस चोरी को भी लोकल पुलिस ने अभी तक नहीं खोला है। <clears throat> तो उसके बाद आप लिखेंगे थेफ्ट, बर्गलरी, चोरी, सेंधमारी, बर्गलरी मतलब होता है सेंधमारी, एंड अदर क्रिमिनल एक्टिविटीज़, और अन्य जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हैं आर टेकिंग प्लेस, वो घटित हो रही हैं, नॉट ओनली इन डे, केवल दिन, दिन, नॉट ओनली नाइट, केवल रात में ही नहीं, but also in day time, बल्कि दिन के समय में भी ये घटनाएँ हो रही हैं। फुल स्टॉप, आपकी बात कंप्लीट हो गई। Criminals like thief and burglar, जो क्रिमिनल हैं जैसे कि थीफ होता है, चोर है, बर्गलर सेंध मार है, have no fear in performing their intent, उनका अपने इरादे, इंटेंट मतलब अपने इरादों को करने में उनका कोई डर नहीं है, जो उनके मंसूबे, मंसूबे या इरादे आप बोल सकते हैं, उनको करने में उनको कोई डर नहीं है। एज द पुलिस ऑफिसर्स, क्योंकि एज मतलब क्योंकि या चूँकि, the police officers are not arresting them, police officer उनको अरेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, एंड नॉट डूइंग पेट्रोलिंग, यहाँ पे मैंने ये काट दिया है, पेट्रोलिंग आपके लिए यहाँ लिख दिया है, नॉट डूइंग पेट्रोलिंग रेगुलरली, और जो पुलिस ऑफिसर हैं वो रेगुलरली क्या है, पेट्रोलिंग नहीं कर रहे हैं। पेट्रोलिंग मतलब होता है गश्त करना, पुलिस की गश्त होती है, उसको नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो चोर हैं वो दिन दहाड़े घूम रहे हैं और उनके अंदर डर बिल्कुल नहीं है। फिर आप आगे लिखेंगे, देखो आपको इतना लंबा लिखने की ज़रूरत नहीं है, I am just giving you matter, मैं आपको मैटर दे रहा हूँ, आप इसमें से चूज़ करिए और सिलेक्टिव लिखिए, ठीक है ना। बिकॉज ऑफ दिस, और इसके कारण local people are very nervous, जो लोकल पीपल हैं बहुत ज़्यादा नर्वस हैं, एंड स्केयर्ड ऑफ, और डरे हुए हैं the bad condition of law and order in our locality, हमारे स्थानीय इलाके में जो law and order, law and order का आपने कई बार वर्ड सुना होगा, कानून व्यवस्था, की जो कंडीशन है, बैड कंडीशन, ख़राब कंडीशन है, उसकी वजह से डरे हुए हैं और तनाव में हैं, घबराए हुए हैं, ठीक है। पीपल हु ट्रस्ट पुलिस, लोग जो पुलिस पे विश्वास करते हैं, डिपार्टमेंट, पुलिस डिपार्टमेंट में जो विश्वास करते हैं, आर आल्सो पुटिंग क्वेश्चन, वो भी क्वेश्चन रेज कर रहे हैं, they are raising question on working style of local police. Local police, स्थानीय पुलिस की जो काम करने का तरीका है उस पर वो भी क्या कर रहे हैं, प्रश्न लगा रहे हैं, प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं। देयरफॉर, तब आप पुलिस सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, क्योंकि वो जिले के मालिक होते हैं, पूरे जिले के सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस होते हैं, आईपीएस होते हैं। देयरफॉर, इसीलिए I request you to solve, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ सॉल्व करने की। आगे हम चलते हैं नेक्स्ट पेज में। Law and order system, law and order का जो कानून व्यवस्था का जो सिस्टम है उसको सॉल्व करने की आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ ऑफ आवर लोकेलिटी, हमारे लोकेलिटी में। एंड प्लीज़ विजिट हेयर, और आप कृपया यहाँ आइए। And order your local officers, और अपने लोकल ऑफिसर्स जो आपके यहाँ पे थानाध्यक्ष होते हैं, जो भी है सीओ साहब होते हैं, उनको ऑर्डर कीजिए to regular patrolling, regular to do regular patrolling करने के लिए उनको ऑर्डर कीजिए in day and night, and दिन में भी और रात में भी, एंड टू एंश्योर, और ये सुनिश्चित जरूर कर दीजिए सिक्योरिटी ऑफ लोकल पीपल, लोग, स्थानीय लोगों की सुरक्षा को इंश्योर कर दीजिए, आप इसको सुनिश्चित कीजिए। एंड आल्सो, चलो अब लेटर समाप्त होने वाला है तो यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। And also set an inquiry in the matter of theft, और इसके अलावा आप जो है जो चोरी का मैटर हुआ है उसमें एक इंक्वायरी पुट अप कीजिए, और चैन स्नैचिंग में जो मैटर था अभी तक ये सॉर्ट आउट नहीं, उसमें आप इंक्वायरी पुट अप कीजिए। दैट हैव टेकन प्लेस, और जो घटित हुआ था उसमें आप इंक्वायरी कीजिए। हैपेंड और हैपेंड, टेकन प्लेस लिखिए या हैपेंड लिखिए, रिसेंटली जो हाल ही में हुआ है उसके मैटर में आप क्या कीजिए, you have to set an inquiry in that matter in our local area, जो हमारे लोकल एरिया में जो ये घटना हुई है हाल ही में। रिसेंटली का मतलब क्या होता है, हाल ही में। हैपेंड मतलब घटित हुई, लोकल एरिया में घटना, ठीक है, उसके मामले में आपको एक इंक्वायरी ज़रूर सेटअप करनी चाहिए। I shall be obliged to you, मैं आपका आभारी रहूँगा, थैंक यू, और yours sincerely, and then name आपका आ जाएगा, यहाँ पे आप अपना साइन ज़रूर कर दीजिए। तो ये आपका Formal Letter समाप्त होता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। अगर आपके काम की नहीं है तो आपके घर में आपके छोटे भाई बहन होंगे, उनको आप ये वीडियो शेयर कीजिए जो बोर्ड एग्जाम का स्टूडेंट है, डेफिनेटली उसके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।